पीएनपी एक ऐसी संस्था है जिसके द्वारा जो भी एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं वो लगातार विवादों में बने रहते हैं। चाहे आप किसी भी वर्ष का यूपी टेट की परीक्षा उठा करके देख लीजिए, गलत प्रश्नों का मामला माननीय कोर्ट के दहलीज पर जरूर जाता है। उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती और अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों की भर्ती में पेपर आउट का मामला देख लीजिए, या फिर उत्तर प्रदेश में डीएलएड की सेमेस्टर परीक्षाओं के पेपर आउट होने की खबरें देख लीजिए। पीएनपी लगातार विवादों में रहती है, बावजूद इसके उत्तर प्रदेश सरकार इसी के द्वारा यूपी टेट या फिर डीएलएड की परीक्षाएं या फिर आ, सुपर टेट की परीक्षा इसी संस्था के द्वारा कंडक्ट कराती है। बात करें अगर UPTET 2019 के कोर्ट की करंट अपडेट के बारे में, तो स्क्रीन पर आप सरिता शुक्ला जी की याचिका की करंट स्टेटस देख पा रहे होंगे। इस केस की अगली सुनवाई दिनांक 7 दिसंबर 2020 को होना प्रस्तावित है। पिछली सुनवाई पर माननीय कोर्ट के द्वारा उत्तर प्रदेश सरकार और पीएनपी से हलफनामा दायर करने के लिए बोला गया था गलत प्रश्नों के जवाब के संदर्भ में। यहाँ पर इस केस की जो हियरिंग होनी है वह दिनांक 7 दिसंबर 2020 यानी कल कोर्ट नंबर इक्यासी में सीरियल नंबर इकहत्तर पर यह केस सुने जाने के लिए लिस्ट किया गया है। लेकिन बड़ा सवाल यही बना हुआ है कि क्या कल इस केस की सुनवाई हो पाएगी, क्योंकि इकहत्तरवें नंबर पर यह केस सुना जाना है, शायद हो सके कि इस केस का नंबर ना आ पाए। आज अगर बात UPTET 2021 की परीक्षा की हो रही है और दो साल पहले UPTET 2019 का मामला अगर अभी तक निस्तारित नहीं हो पाया है तो निश्चित तौर पर यह उत्तर प्रदेश सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि क्यों बार बार पीएनपी जैसी संस्था से परीक्षा कंडक्ट कराया जा रहा है, जिसकी वजह से लगातार परीक्षाएं विवाद में बनी रहती हैं या फिर माननीय कोर्ट के दहलीज पर खड़ी रहती हैं। एक दो प्रश्न UPTET 2019 में ऐसे पूछे गए थे जिनके दो विकल्प पीएनपी ने सही किए थे। तो क्या सभी प्रशिक्षुओं को, सभी अभ्यर्थियों को उसका COMMON NUMBER नहीं दिया जाना चाहिए? जब ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं, एक प्रश्न के सिर्फ एक ही विकल्प सही हो सकते हैं। आपने ऑफिशियल नोटिफिकेशन में भी ये मेंशन किया था और ओएमआर सीट के पीछे भी मेंशन किया हुआ था, तो आप एक ही प्रश्न के दो विकल्प कैसे सही कर सकते हैं? गलती आपकी है, तो COMMON NUMBER सभी अभ्यर्थियों को मिलना चाहिए। और कुछ ऐसे भी प्रश्न थे जिनके विकल्प गलत थे, उनके बारे में भी माननीय कोर्ट ने पहले ही पीएनपी की जो कमेटी थी उनकी रिपोर्ट को नकार चुके थे और यूजीसी की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाने की सिफारिश और बात की गई थी। तो निश्चित तौर पर अब उत्तर प्रदेश सरकार की ये जिम्मेदारी बनती है कि ऐसी संस्था को ताला लगा करके और इसकी जवाबदेही तय करके एक ऐसी संस्था का निर्माण किया जाए या फिर ऐसी संस्था से परीक्षा कंडक्ट कराई जाए जो कि सही तरीके से कम से कम डेढ़ सौ प्रश्न तो सेट कर पाए। दोस्तों, आप लोग का क्या कुछ कहना है कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।